फ्रेंड, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल education branch पे। आज हम देखेंगे Eduteria का practice set पेपर जो कि बीपीएससी कराने वाला है। चलिए इसे स्टार्ट करते हैं। यह बीपीएससी मॉडल प्रश्न पत्र नंबर वन है। चलिए फर्स्ट नंबर क्वेश्चन देखते हैं। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन दिया गया है, बिहार में अठारह के आंदोलन के दौरान किन क्षेत्रों के जमींदारों ने ईस्ट इंडिया कंपनी की सहायता दी थी? तो यह दी थी हथुआ हथुआ के जमींदार, पंडौल के जमींदार, दरभंगा के जमींदार और बेतिया के जमींदार। ऑप्शन नंबर ई इसका राइट आंसर हो जाएगा। बिहार में अठारह सौ सत्तावन के क्रांति का नेतृत्व किसने किया था? तो यह किए थे वीर कुंवर सिंह। वीर किसने किए थे? वीर कुंवर सिंह, जगदीशपुर आरा से वीर कुंवर सिंह के द्वारा किया गया था। और इसे दबाया किसने गया, किसके द्वारा दबाया गया? तो यह विलियम टेलर के द्वारा, डब्ल्यू टेलर या विलियम टेलर के द्वारा दबाया गया, जो कि उस समय पटना का कमिश्नर था। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, वीर कुंवर सिंह ने दानापुर छावनी से 25 जुलाई 25 जुलाई अठारह सौ सत्तावन से भाग लिए थे और इन्होंने 27 जुलाई अठारह सौ सत्तावन को आरा पे अधिकार कर लिया था। यह भी ध्यान रखेंगे। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, कांग्रेस सम्मेलनों के शिक्षित भारतीयों के वार्षिक राष्ट्रीय मेले की संख्या किसने दी थी? यह किसने दी थी? तो यह दिए थे लाला लाजपत राय। लाला लाजपत राय। कांग्रेस की स्थापना कब हुआ था? तो यह हुआ था 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी ईस्वी को बम्बई के गोकुलदास तेजपाल विश्वविद्यालय में, ये होम के द्वारा। नेक्स्ट देखते हैं, तारीख ए शेरशाही पुस्तक के लेखक कौन है? तारीख ए शेरशाही पुस्तक के लेखक कौन है बताइए। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B. Option number B हो जाएगा अब्बास खां शेरवानी। अब्बास खां शेरवानी जो तारीख ए शेरशाही की लेखक हैं। जियाउद्दीन बरनी की पुस्तक का नाम क्या है? जियाउद्दीन बरनी के पुस्तक का नाम है तारीख ए फिरोज शाही। तारीख ए फिरोज शाही जो किसकी पुस्तक है? यह है जियाउद्दीन बरनी की। तारीख ए फिरोज शाही जियाउद्दीन बरनी की पुस्तक है। तारीख ए मुबारक शाही, तारीख ए मुबारक शाही किसकी पुस्तक है?
यह है याह्या बिन अहमद सरहिंदी की, याह्या बिन अहमद सरहिंदी की। और मिनहाज उस सिराज के पुस्तक का नाम क्या है? तो यह है तबकाते नासरी, तबकाते नासरी, जिससे हमें गुलाम वंश के बारे में जानकारी मिलती है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number B. Next question देखते हैं। शुंग शासकों ने अपनी राजधानी कहाँ स्थापित की थी? शुंग शासकों ने अपनी राजधानी कहाँ स्थापित की थी? तो यह स्थापित की थी विदिशा में। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रतिष्ठान किसका राजधानी था? तो यह था सातवाहनों का, सातवाहनों का प्रतिष्ठान राजधानी थी। अमरावती भी राजधानी थी सातवाहनों का। साकल किसकी राजधानी थी? तो यह थी सियालकोट का, सियालकोट, सियालकोट का राजधानी कहाँ थी? तो यह साकल में थी। कौशाम्बी का तो आप लोग जानते होंगे, कौशाम्बी किसकी राजधानी थी? यह वत्स की राजधानी थी, वत्स महाजनपद की राजधानी थी कौशाम्बी। कौशाम्बी में किनका जन्म हुआ था? तो महावीर, सॉरी, जैन धर्म के छठे तीर्थ, तीर्थंकर पद्म प्रभु का जन्म हुआ था, पद्म प्रभु का जन्म हुआ था कौशाम्बी में ही, ये भी ध्यान रखेंगे। जैन धर्म में टोटल 24 तीर्थंकर हुए, जिसमें 24वां कौन सा है? तो यह है महावीर। महावीर। पहले तीर्थंकर कौन है? तो ऋषभ देव है। महावीर का चिन्ह क्या है? तो यह है सिंह। प्रथम जैन संगीति कहाँ हुआ था? तो यह हुआ था पाटलिपुत्र में, पाटलिपुत्र में। अध्यक्षता किसने किया था? तो स्थूलभद्र के द्वारा, स्थूल भद्र के द्वारा। दूसरे जैन संगीति कहाँ हुआ था? दूसरा जैन सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो यह बल्लाभी गुजरात में, बल्लाभी गुजरात में हुआ था। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बिहार में नोनिया विद्रोह जो 1778-1800 ईस्वी के मध्य हुआ था, के दौरान निम्न से कौन सा क्षेत्र प्रभावित हुआ था? नोनिया विद्रोह कब हुआ था? तो यह हुआ 1778 से 1800 के बीच। नोनिया एक जनजाति है जो सोरा का उत्पादन करते हैं, सोरा उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है नोनिया जाति। नोनिया विद्रोह कब हुआ था? तो यह हुआ था 1778 से 1800 ईस्वी के मध्य मध्य में। यह प्रभावित हुआ था सारण, पूर्णिया, वैशाली और कटिहार। ऑप्शन नंबर ई इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। अगर बात की जाए संथाल विद्रोह कब हुआ था भारत, सॉरी बिहार में, बिहार और झारखंड वाले एरिया में संथाल विद्रोह हुआ था सिद्धू एनु, सिद्धू एवं कान्हू के नेतृत्व में 1855-56 में। संथाल विद्रोह 1855-56 में। तमाड़ विद्रोह कब हुआ था?
तमाड़ विद्रोह कब हुआ था? तो यह हुआ था सत्रह सौ नवासी नब्बे में। सत्रह सौ नवासी नब्बे में तमाड़ विद्रोह। हो विद्रोह हुआ था अठारह सौ अठारह सौ बीस इक्कीस में। हो विद्रोह हुआ था अठारह सौ बीस इक्कीस में। मुंडा विद्रोह कब हुआ था? मुंडा विद्रोह हुआ था, बताइए कब हुआ था? तो यह हुआ था अठारह सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ के बीच। बिरसा मुंडा इसका नेतृत्व किए थे। आगे देखते हैं, ताना भगत, ताना भगत विद्रोह कब हुआ था? ताना भगत आंदोलन कहें, ताना भगत आंदोलन कब हुआ था? तो यह हुआ था 1914 से लेकर के 1914 से लेकर के 1919 के बीच। मोपला विद्रोह याद रखेंगे, वह केरल में हुआ था। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ई। नेक्स्ट है, मुगल काल में निम्न में से किस व्यवस्था के अंतर्गत खड़ी फसल के आधार पर लगान का अनुमान लगाकर वसूली की जाती थी? मुगल काल में खड़ी फसलों को आधार लगान का अनुमान लगा करके वसूली की जाती थी। यह किस व्यवस्था के अंतर्गत? तो यह व्यवस्था था नस्क। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, बिहार को मुगल साम्राज्य के प्रांत का दर्जा कब दिया गया था? तो यह दर्जा दिया गया था अकबर के समय में 1580 ईस्वी में। अकबर के समय 1580 ईस्वी में। यह भी ध्यान रखेंगे, अकबर ने सबसे पहले पानीपत का प्रथम युद्ध लड़ा था। पानीपत का प्रथम युद्ध जो अकबर और हेमू के बीच में हुआ था, कब हुआ था यह? पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में। जबकि पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ था? तो यह 1526 ईस्वी में बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच। और पानीपत का तृतीय युद्ध कब हुआ था? तो तीसरा युद्ध हुआ था पानीपत का सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में अहमद शाह अब्दाली और मराठा के बीच। आगे देखते हैं, अकबर ने पंद्रह सौ बासठ ईस्वी में हरम दल से छुटकारा पाया था और पंद्रह सौ बासठ में ही दास प्रथा का अंत किया था। दास प्रथा का अंत किया था। पंद्रह सौ तिरसठ ईस्वी में तीर्थ कर को समाप्त किया था और पंद्रह सौ चौंसठ ईस्वी में, पंद्रह सौ चौंसठ ईस्वी में जजिया कर को समाप्त किया था। ये भी ध्यान रखेंगे। सबसे पहले जजिया कर किसने लगाया था? सबसे पहले जजिया कर किसने लगाया था? तो यह लगाया था सात सौ बारह ईस्वी में मीर। सबसे पहले जजिया कर किसने लगाया था? तो यह लगाया था मोहम्मद बिन कासिम। मोहम्मद बिन कासिम, जो कि भारत पर आक्रमण करने वाला प्रथम मुस्लिम था। कब आक्रमण किया था? तो सात सौ बारह ईस्वी में। और इसने सबसे पहले जजिया कर को लगाया था। जजिया कर को लगाया था, लेकिन इसे पांच लोगों को मुक्त रखा था। किसे किसे? पांच लोगों पे जजिया कर को नहीं लगाया था। वह था बच्चा, बच्चा, बूढ़ा, बूढ़ा जो व्यक्ति है, औरत, बच्चा, बूढ़ा, औरत, विकलांग और ब्राह्मण, ये पांच लोगों पे जजिया कर नहीं लगाया था। सबसे पहले जजिया कर किसने लगाया था? मोहम्मद बिन कासिम। या भारत पर प्रथम पहला मुस्लिम आक्रमणकारी था जो 712 ईस्वी में भारत पर आक्रमण किया था। इसने ही सबसे पहले भारत में जजिया कर लगाया था। इस जजिया कर से पांच लोगों को मुक्त रखा, जो बच्चा, बूढ़ा, औरत, विकलांग और ब्राह्मण। ब्राह्मणों पे सबसे पहले जजिया कर किसने लगाया था? ब्राह्मणों पर सबसे पहले जजिया कर लगाया था फिरोज शाह तुगलक ने, फिरोज शाह तुगलक ने। और अकबर द्वारा जजिया कर को समाप्त कर दिया गया कब? अकबर के द्वारा जजिया कर समाप्त किया गया पंद्रह सौ चौंसठ ईस्वी में। फिर से दोबारा शुरू कर दिया जाता है औरंगजेब के समय, औरंगजेब के समय से फिर से शुरू कर दिया जाता है। जजिया कर को पूर्ण रूप से समाप्त किया जाता है मोहम्मद शाह रंगीला के समय। मोहम्मद शाह रंगीला के नाम से भी जाना जाता है। मोहम्मद शाह रंगीला के समय जजिया कर को पूर्णतः समाप्त कर दिया गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो बिहार को मुगल साम्राज्य के प्रांत का दर्जा दिया गया था 1580 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एट नंबर फास्ट करेंगे क्योंकि डेढ़ सौ क्वेश्चन दिया गया है। किन के नेतृत्व में क्रांतिकारियों ने वायसराय लॉर्ड हार्डिंग की हत्या का असफल प्रयास किया था? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? 1911 में यह असफल प्रयास किया गया था रास बिहारी बोस और सचिंद्रनाथ सान्याल के द्वारा। रास बिहारी बोस और सचिंद्रनाथ सान्याल के द्वारा। ऑप्शन नंबर ई इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ई इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन, बिहार आने वाला पहला अंग्रेजी यात्री कौन था? बिहार आने वाला पहला अंग्रेज यात्री कौन था? तो यह था पीटर मुंडी। पीटर मुंडी था। बिहार आने वाला पहला अंग्रेज यात्री पूछा जा रहा है तो बिहार आने वाला पहला अंग्रेज यात्री था रॉलफ फिंच। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जबकि पीटर मुंडी किसके शासनकाल में आया था? तो यह आया था शाहजहां के काल में। शाहजहां या औरंगजेब के समकालीन था औरंगजेब, लेकिन आया था किसके दरबार में? पीटर मुंडी आया था शाहजहां के दरबार में। जॉन मार्शल कौन थे बताइए? जॉन मार्शल कौन थे? यह थे पुरातात्विक सर्वेक्षण का निदेशक। 1902 से लेकर के 1928 तक भारत के पुरातात्विक सर्वेक्षण का निदेशक रहते हैं। इन्हीं के नेतृत्व में 1921 ईस्वी में हड़प्पा की खुदाई की गई और 1922 ईस्वी में मोहनजोदड़ो की खुदाई की गई थी। इसे भी ध्यान रखेंगे। हड़प्पा किस नदी के किनारे है? रावी नदी के किनारे है। मोहनजोदड़ो सिंधु नदी के किनारे है। नेक्स्ट देखते हैं, युद्ध जिसमें भारत में मुस्लिम शक्ति की स्थापना हुई। कौन सा युद्ध है जिसमें भारत में मुस्लिम शक्ति की स्थापना की गई थी? तो यह युद्ध था पानीपत का सॉरी, तराइन का द्वितीय युद्ध, तराइन का द्वितीय युद्ध। तराइन का प्रथम युद्ध कब हुआ था? तो यह हुआ था ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में, ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में। तराइन का द्वितीय युद्ध कब हुआ था? तो यह हुआ था ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में, ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में। पानीपत की पहली लड़ाई कब हुई थी? पानीपत की प्रथम लड़ाई कब हुआ था? पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच। चंदावर का युद्ध कब होता है? तो यह होता है ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में, ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में। तराइन का प्रथम युद्ध किसके बीच में होता है? तो यह होता है पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गौरी के बीच, मोहम्मद गौरी के बीच, जिसमें पृथ्वीराज चौहान विजय होते हैं और गौरी पराजित हो जाता है। जबकि तराइन का द्वितीय युद्ध में पृथ्वीराज चौहान पराजित हो जाता है और इसमें मोहम्मद गौरी की जीत होती है। चंदावर का युद्ध मोहम्मद गौरी और जयचंद के बीच होता है, जिसमें जयचंद की हार होती है। 1526 ईस्वी में पानीपत का प्रथम युद्ध इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच में होता है। 1526 में ही मुगल वंश की स्थापना होती है बाबर के द्वारा। बाबर ने कुल चार युद्धों को लड़ा था, 1526 ईस्वी में, 1527 ईस्वी में, 1528 ईस्वी में, 1529 ईस्वी में। अभी हमने देखा 1526 में कौन सा युद्ध लड़ा था? पानीपत का प्रथम युद्ध, पानीपत का प्रथम युद्ध। 1527 में खानवा का युद्ध, खानवा का युद्ध किसके साथ? राणा सांगा के साथ, राणा सांगा के साथ। और 1528 में कौन सा युद्ध लड़ा था? तो यह लड़ा था चंदेरी का युद्ध, चंदेरी का युद्ध 1528 ईस्वी में किसके बीच लड़ा था? मेदिनी राय के साथ, मेदिनी राय के साथ। पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में घाघरा का युद्ध लड़ता है, घाघरा का युद्ध लड़ता है, जो किसके विरुद्ध था? अफगानों के साथ, अफगानों के साथ। इस चारों युद्ध में बाबर विजय रहता है, चारों युद्ध में बाबर विजय रहती है, बाबर का विजय होता है और 1530 ईस्वी में बाबर की मृत्यु हो जाती है। सबसे पहले इसे कहाँ दफनाया गया था? तो इसे दफनाया गया था सबसे पहले आगरा में, बाद में अकबर के समय में इसे काबुल में दफनाया गया था। ये भी ध्यान रखेंगे, काबुल में दफनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? युद्ध जिसमें भारत में मुस्लिम शक्ति की स्थापना हुई, तराइन का द्वितीय युद्ध ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में। नेक्स्ट है, शेर शाह ने विशुद्ध चांदी एवं तांबे के सिक्के का प्रचलन किया था। चांदी एवं तांबे के सिक्के का क्रमशः नाम क्या था? चांदी का नाम था रुपया, चांदी का नाम क्या था? रुपया, और तांबे का नाम क्या था? दाम। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जबकि सोने का सिक्का का नाम क्या था? सोना का सिक्का का नाम था असरफी। सोने के सिक्का का नाम क्या था? क्या था? असरफी। ये भी ध्यान रखेंगे। शेरशाह का मकबरा कहाँ है? तो यह सासाराम में, सासाराम में।
जो कि कहाँ में है? बिहार में। शेरशाह पुराना किला बनवाया था। पुराना किला कहाँ है? तो है दिल्ली में। पुराना किला कहाँ है? तो दिल्ली में है। शेरशाह ने हुमायूं के साथ चौसा का युद्ध लड़ा था। चौसा का युद्ध जो कि हुमायूं के साथ लड़ा था। कब यह चौसा का युद्ध कब हुआ था? तो पंद्रह सौ उनचालीस ईस्वी में। कन्नौज या बिलग्राम का युद्ध कब हुआ था? कन्नौज या बिलग्राम का युद्ध कब हुआ था? तो यह हुआ था पंद्रह सौ चालीस ईस्वी में। और इसी के द्वारा हुमायूं को भारत से निष्कासित होना पड़ा था। और पंद्रह सौ उनचालीस में ही शेर खां ने, शेर शाह का पहले नाम शेर खां था, तो पंद्रह सौ उनचालीस में ही चौसा का युद्ध जीतने के बाद शेर शाह की उपाधि धारण की थी। ग्रांड ट्रंक रोड जो कि शेर शाह के द्वारा बना, बनवाया गया था। आगे बढ़ते हैं, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C. Next question देखते हैं। सूची वन को सूची दो के साथ सुमेलित करने के लिए दिया गया है। बताइए बाबर का मकबरा कहाँ है? तो बाबर का मकबरा हमने बताया पहले इसे आगरा में दफनाया गया था, अकबर के समय में इसे काबुल में दफना दिया गया। तो बाबर का मकबरा है काबुल में। अकबर का मकबरा कहाँ है? तो यह सिकंदराबाद में है। जहांगीर का मकबरा लाहौर में है। जहांगीर का मकबरा कहाँ है? लाहौर में। शाहजहाँ का मकबरा कहाँ है? तो यह आगरा में। हुमायूं का याद रखेंगे, हुमायूं का मकबरा कहाँ है? तो दिल्ली में है। जो दीन पनाह की सीढ़ियों से गिर करके हुमायूं की मृत्यु हुई थी पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसे मिला लीजिए, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C. Option number C इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, वहाबी आंदोलन का उद्देश्य क्या था? वहाबी आंदोलन का उद्देश्य क्या था? तो सामाजिक सुधार, धार्मिक सुधार, मुसलमानों पर पड़ने वाले पाश्चात्य प्रभावों का विरोध, भारत में ब्रिटिश सत्ता की समाप्ति। वहाबी आंदोलन के सभी उद्देश्य थे। ऑप्शन नंबर ई इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, उपनिषदों का फारसी भाषा में अनुवाद कहलाता है। ध्यान दीजिएगा, यहाँ उपनिषद दिया गया है, कंफ्यूज नहीं होइएगा कि महाभारत दिया गया है। उपनिषदों का फारसी में भाषा में अनुवाद क्या कहलाता है? तो यह कहलाता है सीर ए अकबर। सीर ए अकबर जो कि किसके द्वारा अनुवाद किया गया था फारसी में? तो यह किया गया था दारा शिकोह के द्वारा, दारा शिकोह के द्वारा। जबकि महाभारत को, महाभारत को फारसी में अनुवाद क्या कहलाता है? महाभारत को फारसी में अनुवाद कहलाता है रजमनामा, जो अकबर के समय में हुआ था। अकबर के समय में फारसी भाषा में अनुवाद किया गया था किसके द्वारा? बदायूनी के द्वारा, बदायूनी के द्वारा, ये भी ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सीर ए अकबर, दारा शिकोह के द्वारा। नेक्स्ट है, गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति गया में किस नदी के किनारे एक किस वृक्ष के नीचे हुई थी? किस नदी के किनारे हुआ था? तो यह हुआ था निरंजना नदी के किनारे, निरंजना नदी के किनारे। और कौन से वृक्ष के नीचे हुआ था? तो यह हुआ था पीपल वृक्ष के नीचे, जो कि कहाँ में है? बोध गया में है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इनका जन्म कहाँ हुआ था? तो लुम्बिनी में हुआ था, यह भी ध्यान रखेंगे। चार बौद्ध संगीतियाँ हुई थी, आप लोगों को पता होगा। पहले बौद्ध संगीति कहाँ हुआ था? तो यह हुआ था राजगीर में, राजगीर में। अध्यक्षता किसने किया था? अध्यक्षता किया गया था महाकश्यप के द्वारा, महाकश्यप के द्वारा। इस समय शासक कौन था? तो था अजात शत्रु, जो कि हर्यक, हर्यक वंश का था। अजात शत्रु था, अजात शत्रु। कब हुआ था द्वितीय पहली बौद्ध संगीति? तो यह हुआ था चार सौ तिरासी बीसी में, चार सौ तिरासी बीसी में। द्वितीय बौद्ध संगीति कहाँ हुआ था? तो यह हुआ था वैशाली में, वैशाली में। अध्यक्षता किसने किया था? तो सावक मीर ने, सावक मीर ने। इस समय शासक कौन था? इसमें शासक था कालाशोक। कब हुआ था यह? तो तीन सौ तिरासी बीसी में, तीन सौ तिरासी बीसी में। तीसरी बौद्ध संगीति कब हुआ था? तीसरा बौद्ध संगीति हुआ था, कहाँ हुआ था? तो यह पाटलिपुत्र में हुआ था, पटना में हुआ था, पाटलिपुत्र में हुआ था। किसके समय? अशोक के समय। अध्यक्षता किसने किया था? तो मोगली पुत्तिस ने किया था, मोगली पुत्तिस ने किया था। यह कब हुआ था? दो सौ पचपन बीसी में हुआ था। चौथी बौद्ध संगीति पहली सदी में किया गया था, चौथी बौद्ध संगीति पहली सदी में किया गया था, जो कि कुषाण वंश के शासक कनिष्क के समय हुआ था, कनिष्क के समय में हुआ था। कहाँ हुआ था? यह कुंडलवन, कुंडलवन कश्मीर में। अध्यक्षता किसने किया था? अध्यक्षता किया गया था वसुमित्र के द्वारा, वसुमित्र के द्वारा। और उपाध्यक्ष कौन था? उपाध्यक्ष थे अश्वघोष, जो कि कहाँ का रहने वाला था? बिहार का रहने वाला ही था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B. Question number sixteen है, फिरोज शाह तुगलक के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? बताइए इसमें कौन सा कथन है जो सही नहीं है? यह सभी सही दिया गया है। वह भारत में नहरों का सबसे बड़ा जाल का निर्माण करने के लिए प्रसिद्ध है, जो कि सही दिया गया है। उसे दीवान ए खैरात विभाग को स्थापित किया था, जो गरीब मुसलमानों, अनाथ स्त्रियों एवं विधवाओं को आर्थिक सहायता देता था, ये भी सही है। हक ए सर्व नामक सिंचाई कर लगाने वाला दिल्ली का पहला सुल्तान था। नेक्स्ट है, उसे अशोक के दो स्तंभों को मेरठ एवं टोपरा से दिल्ली लाने का श्रेय दिया जाता है। यह सब सही दिया गया है। ऑप्शन नंबर ई इसका राइट आंसर हो जाएगा।
एक और याद रखेंगे, फिरोज शाह तुगलक ने दीवान ए दीवान ए बंदगान की स्थापना की थी। दीवान ए बंदगान की स्थापना की थी। इसने ही नहरों का जाल बिछाया था। अगर सबसे पहले नहर किसने बनवाया था? तो यह बनवाया था गयासुद्दीन तुगलक ने। गयासुद्दीन तुगलक ने, जिसकी मौत लकड़ी के महल में आराम करते समय लकड़ियों के ढेर के गिर जाने से इनकी मृत्यु हो गई थी, गयासुद्दीन तुगलक की। तुगलक वंश की स्थापना गयासुद्दीन तुगलक के द्वारा ही किया गया था, यह भी याद रखेंगे। यहाँ पे दिया गया है, दो स्तंभों मेरठ एवं टोपरा से दिल्ली लाने का श्रेय किसे दिया जाता है? तो फिरोज शाह तुगलक को दिया जाता है। अशोक के दो स्तंभ थे। अगर पूछा जाए कौशाम्बी अभिलेख को, कौशाम्बी अभिलेख को अकबर के द्वारा, अकबर के द्वारा कहाँ लाया गया था? तो यह लाया गया था इलाहाबाद में, इलाहाबाद में लाया गया था कौशाम्बी अभिलेख। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई। नेक्स्ट है, किस सुल्तान के काल में खालसा भूमि अधिक पैमाने पर विकसित हुई थी? किस सुल्तान के काल में खालसा भूमि अधिक पैमाने पर विकसित हुई थी? यह हुआ था अलाउद्दीन खिलजी के समय। अलाउद्दीन खिलजी के समय। अलाउद्दीन खिलजी जो था फिफ्टी परसेंट कर के रूप में वसूलता था, फिफ्टी परसेंट कर के रूप में वसूलता था। सर्वाधिक दास किसके किसके काल में रहते थे? फिरोज शाह तुगलक के समय में सर्वाधिक दास रहते थे। एक लाख एक लाख अस्सी हजार दास रहते थे, जो कि सर्वाधिक दास की संख्या किसके यहाँ थी? तो फिरोज शाह तुगलक के समय में थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हम बहुत बड़ी भूल करेंगे यदि हम बिहार की जनता और उसके मंत्रिमंडल को लीग के नेताओं के हिंसक व असभ्य आक्रमणों के आगे रक्षित छोड़ देंगे। वर्ष 1946 में यह बात किसने कही थी? यह बात कही थी सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। लौह पुरुष ने, इन्हें लौह पुरुष के नाम से जाना जाता है, लौह पुरुष के नाम से जाना जाता है। इन्हें सरदार की उपाधि दी गई थी बारदोली की महिलाओं के द्वारा। इन्होंने 1931 में, 1931 में कहाँ? कराची में कांग्रेस का, कांग्रेस अधिवेशन का अध्यक्षता किया था, जिसमें मूल अधिकार, मूल अधिकार का प्रस्ताव पेश किया था। ये भी ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है, मगध के कण्व वंश का संस्थापक कौन था? मगध, मगध पर कुल कितने शासकों, किस, कितने वंशों ने शासन किया था? तो कुल सात वंशों ने। कौन कौन? इसका ट्रिक है हसीन मसूक शाह, हसीन मसूक शाह।
ये भी ध्यान रखेंगे। ह से हर्यक वंश हो जाएगा, सी से शिशुनाग वंश हो जाएगा, न से नंद वंश हो जाएगा, म से मौर्य वंश हो जाएगा, सु से शुंग वंश हो जाएगा, क से कण्व वंश हो जाएगा और शा से सातवाहन वंश हो जाएगा। यहाँ पूछा जा रहा है कण्व वंश का स्थापक कौन था? कण्व वंश का संस्थापक कौन था? तो यह था वसुदेव। वसुदेव, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। हर्यक वंश की स्थापना किसने की थी बताइए? तो यह बिंबिसार ने की थी। शिशुनाग वंश की स्थापना शिशुनाग ने की थी। नंद वंश की स्थापना महापद्मानंद ने की थी। मौर्य वंश की स्थापना चंद्रगुप्त मौर्य ने की थी। शुंग वंश की स्थापना पुष्यमित्र शुंग ने की थी। कण्व वंश की स्थापना किसने की थी? तो यह वसुदेव ने की थी। सातवाहन वंश की स्थापना किसने की थी? तो सिमुक ने की थी। आगे बढ़ते हैं, किनके द्वारा लंदन में ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी की स्थापना की गई थी? किनके द्वारा लंदन में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया सोसाइटी की स्थापना की गई थी? बताइए, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? यह हो जाएगा विलियम एंड्स के द्वारा। विलियम एंड्स के द्वारा। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, सुलह ए कुल का सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? सुलह ए कुल का सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था बताइए? यह किया गया था अकबर के द्वारा। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, अकबर के द्वारा किया गया था। निजामुद्दीन औलिया किसके शिष्य थे? निजामुद्दीन औलिया किनके शिष्य थे? चेला किसके थे? तो यह थे बाबा फरीद के। बाबा फरीद के चेला थे। निजामुद्दीन औलिया के शिष्य कौन थे? तो यह थे अमीर खुसरो। अमीर खुसरो। निजामुद्दीन औलिया और अमीर खुसरो का मकबरा कहाँ है, दरगाह कहाँ है? तो यह है दिल्ली में। ये भी ध्यान रखेंगे। बाबा फरीद किसके चेला थे या फिर किसके शिष्य थे बताइए? यह हो जाएगा बख्तियार काकी के, कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के शिष्य थे। कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के। कुतुबुद्दीन ऐबक के गुरु कौन थे? तो बख्तियार काकी ही थे। इन्हीं की याद में कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा दिल्ली में कुतुब मीनार की नींव डाली गई थी, लेकिन इसे पूरा किसने करवाया था कुतुब मीनार को? तो इल्तुतमिश के द्वारा पूरा करवाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसका राइट आंसर हो जाएगा सुलह एक कुल का सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? तो अकबर के द्वारा किया गया था। जैनुल आबिदीन को क्या कहा जाता है? कश्मीर का अकबर कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं ट्वेंटी टू नंबर, तथाकथित कुशासन के आधार पर किस गवर्नर जनरल ने मैसूर राज्य के प्रशासन को ले लिया था? मैसूर राज्य के प्रशासन को किसने ले लिया था? यह लॉर्ड विलियम बेंटिक ने। लॉर्ड विलियम बेंटिक ने कब?
1831 में, 1831 में, जबकि कुर्ग को, कुर्ग को 1834 ईस्वी में, 1834 ईस्वी में अव्यवस्था के आधार पर, अव्यवस्था के आधार पर इसे ईस्ट इंडिया कंपनी में शामिल कर दिया था, प्रशासन अपने हाथ में ले लिया, ले लिया था 1834 ईस्वी में, जबकि मैसूर को 1831 ईस्वी में। नेक्स्ट देखते हैं, देव समाज का संस्थापक निम्न में से कौन था? देव समाज का संस्थापक निम्न में से कौन थे? इसका राइट आंसर हो जाएगा शिव नारायण अग्निहोत्री। शिव नारायण अग्निहोत्री। वेद समाज की स्थापना कब होता है? वेद समाज की स्थापना होता है अठारह सौ सतासी ईस्वी में, अठारह सौ सतासी ईस्वी में। आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? आर्य समाज की स्थापना की थी, बताइए, आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी? और रामकृष्ण परमहंस मिशन की स्थापना किसने की थी? रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? आर्य समाज की बात की जाए तो यह किसने की थी? स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा। आर्य समाज की स्थापना स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा किया गया था। ब्रह्म समाज राजा राम मोहन राय के द्वारा, राजा राम मोहन राय के द्वारा ब्रह्म समाज की स्थापना की गई थी। राजा राम मोहन राय के प्रयास से ही अठारह सौ उनतीस ईस्वी में विलियम बेंटिक के द्वारा सती प्रथा का अंत किया गया। राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि अकबर द्वितीय ने दिया था, यह भी ध्यान रखेंगे। रामकृष्ण मिशन की स्थापना अठारह सौ संतानवे ईस्वी में स्वामी विवेकानंद ने की थी। स्वामी विवेकानंद ने की थी। स्वामी विवेकानंद के गुरु का नाम क्या था? तो रामकृष्ण नाम था। रामकृष्ण परमहंस इनके गुरु थे। नेक्स्ट देखते हैं, राजा राम मोहन राय ने आत्मीय सभा की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं ट्वेंटी फोर नंबर, विधवा पुनर्विवाह अधिनियम किसके शासनकाल में क्रियान्वित किया गया? विधवा पुनर्विवाह अधिनियम किसके शासनकाल में क्रियान्वित किया गया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा लॉर्ड कैनिंग के काल में। लॉर्ड कैनिंग के काल में किनके प्रयासों से? तो ईश्वर चंद्र विद्यासागर के प्रयासों से। ईश्वर चंद्र विद्यासागर के प्रयास से ही कब? अठारह सौ छप्पन ईस्वी में। अठारह सौ छप्पन ईस्वी में, यह याद रखेंगे। लॉर्ड डलहौजी ने व्यापगत संधि, व्यापगत का नीति लाया था। ये सबसे पहले अठारह सौ अड़तालीस ईस्वी में सतारा को व्यापगत के अंतर्गत शामिल कर लिया गया था, हड़प लिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ट्वेंटी फाइव नंबर है, निम्न युग्मों में से कौन सही सुमेलित है? इसमें कौन सा सुमेलित सही सुमेलित है, इसे मिलाना है। क्या सुमेलित है? लॉर्ड कॉर्नवालिस, जो कि क्या लाया था? अस्थायी बंदोबस्त, अस्थायी बंदोबस्त। बाकी सब गलत दिया गया है। सहायक संधि किसने लाया था? लॉर्ड वेलेजली ने, लॉर्ड वेलेजली ने।
भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी ईस्वी को। किसके का, काल में हुई थी? डफरिन के काल में, लॉर्ड डफरिन के काल में हुई थी। यह ध्यान रखेंगे, ये ह्यूम के द्वारा की गई थी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किन व्यक्तियों ने द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था? द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में किसने भाग लिया था? प्रथम गोलमेज सम्मेलन कब हुआ था? यह 1930 ईस्वी में। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन 1931 में और तृतीय गोलमेज सम्मेलन कब हुआ था? तो तैंतीस ईस्वी में। इसे ध्यान रखेंगे, 1930, 31 और 32, सॉरी 1930 प्रथम हुआ था 1930 में, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन 1931 में और तृतीय गोलमेज सम्मेलन कब हुआ था? 1932 ईस्वी में। तीनों सम्मेलन में भाग लिया था किसने? तीनों सम्मेलन में पूछा जाए तो लिया था तेज बहादुर सप्रू, तेज बहादुर सप्रू और भीमराव अंबेडकर ने, भीमराव अंबेडकर ने। कांग्रेस ने सिर्फ द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था और कांग्रेस की तरफ से कौन गए थे? तो महात्मा गांधी गए थे। यहाँ क्वेश्चन पूछा जा रहा है, निम्नलिखित में से किन व्यक्तियों ने द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D, option number D इसका राइट आंसर हो जाएगा। महात्मा गांधी भाग लिए थे, सरोजिनी नायडू भाग ली थी और मौलाना आज़ाद भाग ली थी। सरोजिनी नायडू ने कांग्रेस की अध्यक्षता कब की थी? तो 1925 ईस्वी में कानपुर अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। महात्मा गांधी 1924 ईस्वी में बेलगांव अधिवेशन किए थे। मौलाना आज़ाद सर्वाधिक सर्वाधिक कांग्रेस की अध्यक्षता किए थे 1940 से लेकर के 1946 ईस्वी तक, ये भी ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 1904 में क्रांतिकारियों की गुप्त संस्था अभिनव भारत का गठन किसने किया था? अभिनव भारत के गठन किसने किया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, B D Savarkar ने, बी डी सावरकर ने। 1904 ईस्वी में की गई थी अभिनव भारत का गठन बी डी सावरकर के द्वारा। इससे पहले अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी में, अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी में मित्र मेला नाम की संस्था की स्थापना की गई थी। मित्र मेला, मित्र मेला संस्था की स्थापना की गई थी। इसी को बाद में चलकर 1904 ईस्वी में अभिनव भारत नाम दे दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 28, अगस्त सन 2023 के बनारस हिंदू महासभा के अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? 1923 के बनारस हिंदू महासभा के अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? इसका राइट आंसर हो जाएगा स्वामी श्रद्धानंद, स्वामी श्रद्धानंद।
और इसके अध्यक्षता भी इन्होंने की थी। नेक्स्ट है, चौदह जून उन्नीस सौ सैंतालीस को कांग्रेस के दिल्ली अधिवेशन में भारत में विभाजन का प्रस्ताव स्वीकृत किया गया। इस अधिवेशन के अध्यक्ष निम्न में से कौन थे? चौदह जून उन्नीस सौ सैंतालीस को कांग्रेस की दिल्ली अधिवेशन में भारत के विभाजन का प्रस्ताव स्वीकृत हुआ। इस अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? तो यह थे आचार्य जे बी कृपलानी। आचार्य जे बी कृपलानी। सरदार वल्लभ भाई पटेल ने 1931 कराची अधिवेशन में भाग लिया था, अध्यक्षता किया था। नेक्स्ट है, बंग भंग विरोधी आंदोलन प्रारंभ किस तिथि को हुआ था? तो यह कब प्रारंभ हुआ था? यह हो गया था 16 अक्टूबर 16 अक्टूबर 1905 को। 16 अक्टूबर 1905 को किसके समय में हुआ था बताइए? तो यह लॉर्ड कर्जन के समय में, लॉर्ड कर्जन के समय में। रद्द कब किया गया था? बंगाल विभाजन रद्द किया गया था 1911 ईस्वी में। नेक्स्ट है, गांधी के नाम के पहले महात्मा कब जोड़ा गया था? तो यह चंपारण सत्याग्रह के दौरान। चंपारण सत्याग्रह कब हुआ था? 1917 ईस्वी में। राजकुमार शुक्ल के बुलाने पर ही यह बिहार आए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, थर्टी टू नंबर, निम्नलिखित में से किस एक संस्था ने सन अठारह सौ सत्तावन में हाउस ऑफ कॉमन्स में एक याचिका प्रस्तुत करते हुए ब्रिटिश संसद में भारत के प्रत्यक्ष प्रतिनिधित्व की मांग की थी? यह कौन सा संस्था था? तो यह है the Deccan Association, the Deccan Association. Next question देखते हैं, कांग्रेस नेताओं द्वारा मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिपोर्ट की निंदा करने पर कई नरमपंथियों ने पार्टी छोड़कर निम्न में से कौन सी पार्टी का गठन किया? निम्न में से कौन सी पार्टी का गठन किया गया मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिपोर्ट की निंदा करने पर? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D, Indian National Liberal Federation, National Indian National Liberal Federation की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिपोर्ट कब आया था? यह 1917 में आया था। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट निरस्त कर दिया? वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट लाया किसने था? यह लाया था लॉर्ड लिटन ने। लॉर्ड लिटन ने। कब आया था वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट? तो यह आया था अठारह सौ अठहत्तर ईस्वी में, अठारह सौ अठहत्तर ईस्वी में। और अमृत बाजार पत्रिका को जो कि बंगाली में छपता था, रातों रात इंग्लिश में कर दिया गया, यह भी ध्यान रखेंगे। यहाँ पूछा जा रहा है वर्नाक्यूलर क्यूलर प्रेस एक्ट निरस्त किया गया, किसके द्वारा निरस्त कर दिया गया? तो यह किया गया लॉर्ड रिपन के द्वारा। लॉर्ड रिपन के द्वारा कब? तो अठारह सौ बिरासी ईस्वी में, अठारह सौ बिरासी ईस्वी में। इसके पहले अठारह सौ इक्यासी में प्रथम कारखाना अधिनियम भी आया था। नेक्स्ट देखते हैं, लॉर्ड डफरिन के समय कांग्रेस, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी। लॉर्ड कर्जन के समय 1905 ईस्वी में बंगाल का विभाजन हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस कांग्रेस सत्र में कार्यकारी कमेटी को सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ करने का अधिकार दिया गया? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, लाहौर सत्र, उन्नीस सौ उनतीस का लाहौर सत्र।
इसे ध्यान रखेंगे। इसकी अध्यक्षता किसने किया था? उन्नीस सौ उनतीस का लाहौर सत्र की अध्यक्षता किया था, लाहौर अधिवेशन की अध्यक्षता किया था जवाहरलाल नेहरू ने, जवाहरलाल नेहरू ने। नेक्स्ट है, वर्ष 1907 में भीखाजी कामा जो भारत की आज़ादी का ध्वज फहराने वाली प्रथम व्यक्ति थी, कहाँ ध्वज फहराई थी? भीखाजी कामा भारत की आज़ादी का ध्वज फहराने वाली प्रथम व्यक्ति थी, यह कहाँ ध्वज फहराई थी? यह फहराई थी स्टुटगार्ट में, जर्मनी के स्टुटगार्ट में। नेक्स्ट है, भारत में अंग्रेजों ने प्रथम मदरसा कहाँ स्थापित किया था? भारत में अंग्रेजों ने प्रथम मदरसा कहाँ स्थापित किया था? यह स्थापित किया था कोलकाता में। कोलकाता में कब? सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी में, वॉरेन हेस्टिंग के समय काल में। वॉरेन हेस्टिंग उस समय बंगाल का गवर्नर था। नेक्स्ट देखते हैं, जो कि फारसी, अरबी तथा मुस्लिम लॉ पढ़ाया जाता था। नेक्स्ट है, सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी के संस्थापक कौन है? सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी के संस्थापक कौन है? जिसकी स्थापना की गई थी 1905 ईस्वी में। 1905 ईस्वी में इसके संस्थापक थे गोपाल कृष्ण गोखले, जो कि महात्मा गांधी के गुरु भी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने सोम प्रकाश नामक समाचार पत्र शुरू किया था? सोम प्रकाश नामक समाचार पत्र किसने शुरू किया था? ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने, ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने। नेक्स्ट है, आजाद हिंद सरकार के निर्माण की घोषणा की गई थी। आजाद हिंद सरकार के निर्माण की घोषणा की गई थी, यह की गई थी 21 अक्टूबर 1943 को, 21 अक्टूबर 1943 को। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। कहाँ की गई थी? यह की गई थी सिंगापुर में। सिंगापुर में सुभाष चंद्र बोस के द्वारा 21 अक्टूबर 1943 को आज़ाद हिंद सरकार की स्थापना सुभाष चंद्र बोस द्वारा सिंगापुर में की गई, जिसे जापान एवं जर्मनी ने तुरंत मान्यता दे दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 41 नंबर। बिहार में अलग प्रांत के लिए आंदोलन जिसके परिणाम स्वरूप वर्ष 1911 में बिहार एवं उड़ीसा, उड़ीसा के नए प्रांत का निर्माण हुआ, का नेतृत्व किसने किया था? किसने नेतृत्व किया था? यह किए थे सच्चिदानंद सिन्हा ने। इसी के द्वारा 1911 में ही बिहार एक प्रांत बन गया था बंगाल से अलग होकर, लेकिन साथ में उड़ीसा भी था। बिहार से उड़ीसा कब अलग होता है? तो भारत शासन अधिनियम 1935 के द्वारा 1936 में, 1936 में। फिर बिहार से झारखंड अलग हो जाता है पंद्रह नवंबर, पंद्रह नवंबर 2000 को। 15 नवंबर को किसका जन्म हुआ था? बिरसा मुंडा को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 22 मार्च को क्या मनाया जाता है? 22 मार्च 1912 को बिहार एक प्रांत के रूप में बना था और 22 मार्च को बिहार स्थापना दिवस या बिहार दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट है, सूती कपड़े के टुकड़ों के अवशेष निम्नलिखित में से किस हड़प्पा स्थल में मिले हैं? सूती कपड़ों के टुकड़ों का अवशेष कहाँ से मिले हैं? तो यह मिला है मोहनजोदड़ो से, मोहनजोदड़ो से। कांसे की नर्तकी कहाँ से मिला है? तो यह मोहनजोदड़ो से। अन्नागार, विशाल अन्नागार, स्नानागार, यह सब कहाँ से मिला है? मोहनजोदड़ो से मिला है। मोहनजोदड़ो किस नदी के किनारे है? यह सिंधु नदी के किनारे। हड़प्पा किस नदी के किनारे है? तो यह है रावी नदी के किनारे। राखीगढ़ी कहाँ है? तो यह हरियाणा में है, जो कि हड़प्पा का सबसे बड़ा म्यूजियम बनाया जा रहा है हड़प राखीगढ़ी में ही। नेक्स्ट है, संगम साहित्य राखीगढ़ी कौन से जिले में है? तो हिसार जिले में, हरियाणा के हिसार जिले में राखीगढ़ी है। नेक्स्ट है, संगम साहित्य निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? संगम साहित्य किससे संबंधित है? यह तमिल से संबंधित है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। संगम साहित्य अगर बात की जाए, यह कहाँ प्रचलित था? विजयनगर में, विजयनगर में। विजयनगर पे कुल चार वंशों ने शासन किया था। वह कौन कौन सा वंश था? तो पहला था संगम वंश। विजयनगर की स्थापना किसने किया था? तो हरिहर एवं बुक्का ने, हरिहर एवं बुक्का ने, ये भी ध्यान रखेंगे। प्रथम वंश कौन था? संगम वंश, संगम। दूसरा था सालू, सालू। तीसरा वंश था तुलु, तुलु। और चौथा वंश था अरावीडु। चौथा वंश कौन सा था? तो यह अरावीडु था। कृष्णदेवराय कौन से वंश से संबंधित थे? यह तुलु वंश से संबंधित थे। कृष्णदेवराय के समय में बारबोसा आया था। और कौन आया था? डोमी, डोमिनियो पायस आया था, जो कि कहाँ का रहने वाला था? पुर्तगाल का रहने वाला था। नूनिज किसके समय में आया था? तो यह आया था अच्युत देव राय के समय। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, option number B इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन भारत में आए विदेशी आक्रमणकारियों का सही क्रम है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। इसका ट्रिक याद रखिएगा, I S P K, I S P K, Indo Greek, Shaka, Parthian और के से हो जाएगा Kushan, I S P K. Next है, कांचीपुरम निम्नलिखित में से किसकी राजधानी थी? कांचीपुरम निम्नलिखित में से किसकी राजधानी थी? यह राजधानी थी पल्लवों की। किसकी राजधानी थी? पल्लवों की। नेक्स्ट चलते हैं, चोल वंश की राजधानी किस कहाँ थी? तो मत, चोल वंश की राजधानी थी उरैउर, उरैयूर, जो कपास के लिए प्रसिद्ध था।
नेक्स्ट है, सातवाहन वंश की राजधानी कहाँ थे? तो प्रतिष्ठान या अमरावती, अमरावती। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अरब यात्री इब्न बतूता किस सुल्तान के काल में भारत आया था? अरब यात्री इब्न बतूता किस सुल्तान के काल में आया था? तो यह आया था मोहम्मद बिन तुगलक के समय, मोहम्मद बिन तुगलक के समय यह आया था। कहाँ का रहने वाला था? तो यह था मोरक्को का रहने वाला, मोरक्को का रहने वाला था यह। इब्न बतूता के पुस्तक का नाम क्या है? तो यह है रेहला। रेहला पुस्तक किसका है? तो यह इब्न बत-, इब्न बतूता का पुस्तक का नाम है रेहला। यह मोरक्को का रहने वाला था और मोहम्मद बिन तुगलक के समय में आया था। आप लोग को पता होगा दिल्ली सल्तनत पे कुल पांच, पांच वंशों ने शासन किया था। पांच वंश कौन कौन से थे? तो पहला था गुलाम वंश, गुलाम वंश जिसकी स्थापना किसने किया था? कुतुबुद्दीन ऐबक ने। दूसरा वंश था खिलजी वंश, खिलजी वंश। तीसरा कौन था? यह था तुगलक वंश, तुगलक वंश। खिलजी वंश की स्थापना किसने किया था? तुगलक वंश जलालुद्दीन खिलजी के द्वारा खिलजी वंश की स्थापना की गई थी। तुगलक वंश की स्थापना किसने किया था? तो गयासुद्दीन तुगलक ने। और चौथा वंश था सैयद वंश, सैयद वंश। और पांचवा वंश था लोदी वंश, लोदी वंश। याद रखेंगे गुलाम वंश कब से कब तक चला था? तो यह चला था 1206 से लेकर के 1206 से लेकर के 1290 तक। खिलजी वंश 1390 से लेकर के, सॉरी 1290 से लेकर के 1320 तक, 1320 तक। सबसे छोटा काल खिलजी वंश का ही था। तुगलक वंश का सर्वाधिक काल था, सर्वाधिक पूछा जाए तुगलक वंश ने सर्वाधिक शासन किया था दिल्ली सल्तनत पे। तुगलक वंश का समय काल था 1320 से लेकर के 1414 ईस्वी तक, 1414 ईस्वी तक। और सैयद वंश 1414 से लेकर के 1451 तक। और लोदी वंश 1451 से लेकर के पंद्रह सौ, 1526 तक। अंतिम कौन था? क्या था इब्राहिम लोदी, जो कि पानीपत के प्रथम युद्ध में मारा जाता है। ये पहला ऐसा शासक था जो रणभूमि में मारा गया था बाबर के द्वारा। बाबर ने इसमें तुगलकमा नीति को अपनाई थी और सबसे पहले इसमें बारूद का प्रयोग किया गया था और तोप का प्रयोग किया गया था बाबर के द्वारा, यह भी ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ऑक्सीटोसिन हार्मोन का स्राव किस ग्रंथि से होता है? ऑक्सीटोसिन हार्मोन का स्राव किस ग्रंथि से होता है? यह होता है पीयूष ग्रंथि से। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, पीयूष ग्रंथि से होता है। पीयूष ग्रंथि को ही क्या कहा जाता है? मास्टर ग्रंथि भी कहा जाता है। पीयूष ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि भी कहा जाता है।
यह प्रसव, प्रसव एवं दूध स्राव में सहायता करता है, दूध स्राव में सहायता करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हाइड्रा में अलैंगिक जनन निम्न में से किसके द्वारा होता है? हाइड्रा में अलैंगिक जनन निम्नलिखित में से किसके द्वारा होता है? यह होता है मुकुलन के द्वारा। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, वृद्धि हार्मोन स्रावित होता है, वृद्धि हार्मोन स्रावित होता है, बताइए कहाँ स्रावित होता है? यह होता है पिट्यूटरी ग्रंथि से, पिट्यूटरी ग्रंथि से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फिफ्टी नंबर क्वेश्चन, वैसोप्रेसिन का कार्य है, वैसोप्रेसिन का कार्य क्या है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई। वैसोप्रेसिन को एंटी डायूरेटिक हार्मोन भी कहा जाता है, एंटी, एंटी डायूरेटिक हार्मोन भी कहा जाता है। यह हार्मोन गुर्दे के द्वारा आवश्यक तरल पदार्थ बनाने व रक्त वाहिकाओं को संकुचित होने में मदद करता है। यह रक्त, रक्तचाप नियंत्रित करने में सहायक है। किसके, किसको सहायक करता है? यह रक्तचाप नियंत्रित करने में सहायक करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कार्बोहाइड्रेट उपापचय को किसके द्वारा नियंत्रित किया जाता है? कार्बोहाइड्रेट उपापचय को किसके द्वारा नियंत्रित किया जाता है? यह नियंत्रित किया जाता है इंसुलिन के द्वारा। यह कहाँ से स्रावित होता है? यह अग्नाशय के, अग्नाशय के लैंगरहैंस के दीपिका के बीटा सेल से, इसे ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी बिहार और उत्तर प्रदेश के बीच सीमा रेखा बनाती है? कौन सी ऐसी नदी है जो बिहार और उत्तर प्रदेश के बीच सीमा रेखा बनाती है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा गंडक नदी, घाघरा नदी और कर्मनाशा नदी। घग्गर नदी, सॉरी गंडक नदी, घाघरा नदी और कर्मनाशा नदी। इसका राइट आंसर हो जाएगा गंडक नदी पर ही कौन सी नहर है? त्रिवेणी नहर है, त्रिवेणी नहर है। घाघरा को ही, घाघरा नदी को ही यूपी में सरयू नदी भी कहा जाता है, जो कि अयोध्या किस नदी के किनारे है? सरयू नदी के किनारे है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई। नेक्स्ट है, हॉर्न ऑफ अफ्रीका कहलाने वाले विभिन्न चार देशों में कौन सा देश स्थलरुद्ध है? हॉर्न ऑफ अफ्रीका में कौन सा देश है? इरिट्रिया, सोमालिया, जिबूती और इथोपिया। हॉर्न अफ्रीका में चार देश शामिल है, इरिट्रिया, सोमालिया, जिबूती और इथोपिया। यहाँ पूछा जा रहा है कौन सा ऐसा देश है जो स्थलबद्ध है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D, Ethiopia. Next है, रोमानिया की राजधानी कहाँ है? रोमानिया की राजधानी कहाँ है? इसकी राजधानी है बुखारेस्ट। रोमानिया की राजधानी कहाँ है? बुखारेस्ट है। जबकि बुडापेस्ट किसकी राजधानी है? तो ये हंगरी की राजधानी है। बुडापेस्ट हंगरी की राजधानी है।
और रोमानिया की राजधानी कहाँ है? बुखारेस्ट है। नेक्स्ट है, बिहार के किस कृषि जलवायु क्षेत्र में सबसे अधिक जिले हैं? बिहार के किस कृषि जलवायु क्षेत्र में सबसे अधिक जिले हैं? यह है उत्तर पश्चिम वाला क्षेत्र, उत्तर, उत्तर पश्चिम वाला क्षेत्र, ये वाले जो क्षेत्र हैं किसी कृषि जलवायु क्षेत्र में सबसे अधिक जिले हैं। नेक्स्ट है, रेगुर या काली मिट्टी का सर्वाधिक विस्तार किस राज्य में है? सर्वाधिक विस्तार किस राज्य में है? तो महाराष्ट्र में है। काली मिट्टी कपास के लिए प्रसिद्ध है। कपास के लिए कौन सी मिट्टी प्रसिद्ध है? तो यह है काली मिट्टी, जिसे रेगुर के नाम से भी जाना जाता है। बेसाल्ट चट्टान से इसका निर्माण होता है, बेसाल्ट चट्टान से निर्माण होता है। नेक्स्ट है, मलक्का जल संधि में आने जाने की सुविधाएं हैं। मलक्का जल संधि से आने जाने की सुविधाएं हैं, बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? यह हो जाएगा अंडमान सागर से, अंडमान सागर से दक्षिण चीन सागर तक, अंडमान सागर से दक्षिण चीन सागर तक। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन स्थलरुद्ध देश है? निम्न में से कौन स्थलरुद्ध देश है? तो यह माली। नेक्स्ट है, भूटान के साथ भारत के किस राज्य की सीमा सबसे ज्यादा लगती है? यह लगती है भूटान के साथ सर्वाधिक असम का, असम का लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सिक्सटी नंबर क्वेश्चन, फास्ट करेंगे दोस्त, वीडियो लंबी बन जाएगी। विश्व की गेहूं मंडी किस शहर को कहा जाता है? विश्व की गेहूं की मंडी किस शहर को कहा जाता है? यह कहा जाता है विनिपेग को। किसे कहा जाता है? विनिपेग को कहा जाता है, जो कहाँ में है? कनाडा में है। विनिपेग कहाँ है? तो यह कनाडा में है, जिसे विश्व की गेहूं की मंडी कहा जाता है। टेरारोसा मिट्टी किसके लिए उपयुक्त होता है? टेरारोसा मिट्टी किसके लिए प्रयुक्त होता है? यह होता है कहवा के लिए। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ब्राजील में कॉफी बगानों को क्या कहा जाता है? फजेंडा कहा जाता है। ब्राजील में कॉफी बगानों को फजेंडा कहा जाता है, फजेंडा या फजेंडा कहा जाता है। सर्वाधिक कहवा कहाँ होता है? तो ब्राजील में ही होता है। सर्वाधिक कहवा कहाँ होता है? तो यह ब्राजील में होता है। अगर भारत में पूछा जाए भारत में सर्वाधिक कॉफी का उत्पादन कहाँ होता है? तो यह कर्नाटक में होता है, कर्नाटक में होता है। चाय का उत्पादन असम में होता है। गन्ना का उत्पादन कहाँ सर्वाधिक होता है? यूपी या महाराष्ट्र में होता है। नेक्स्ट है, आल्प्स पर्वत के विशिष्ट क्षेत्र में संबंधित देश कौन सा है? आल्प्स पर्वत के विशिष्ट क्षेत्र से संबंधित देश कौन सा है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा। इसका विस्तार जो है फ्रांस और स्विट्जरलैंड। आल्प्स पर्वत की सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है? सबसे ऊंची चोटी का नाम है माउंट ब्लैक, माउंट ब्लैक जो कि कहाँ अवस्थित है? ये फ्रांस में अवस्थित है। नेक्स्ट है, याकुत किस देश की प्रमुख जनजाति है? याकुत किस देश की प्रमुख जा-, जनजाति है? तो यह है रूस की। याकुत रूस की जनजाति है जो पशुचारण, शिल्प व व्यापार में लगे हुए रहते हैं। इनका पेशा क्या है? पशुचारण, शिल्पकार और व्यापार। नेक्स्ट है, भारत में उच्च न्यायालयों के न्यायाधीश को पद की शपथ दिलवाते हैं। भारत में उच्च न्यायालयों के न्यायाधीश को शपथ किस, कौन दिलवाते हैं? यह दिलवाते हैं राज्यों के राज्यपाल, राज्यों के राज्यपाल।
आर्टिकल आर्टिकल 219 के तहत। नेक्स्ट देखते हैं, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित चुनावी विवादों का निपटारा कौन करता है? यह करता है भारत का supreme court. Option number C इसका राइट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद इकहत्तर के तहत, अनुच्छेद इकहत्तर के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत के संविधान में कल्याणकारी राज का आदर्श निहित है, किसमें निहित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, राज के नीति निर्देशक तत्व। कहाँ से लिया गया है? तो यह लिया गया है आयरलैंड से। कहाँ से लिया गया है? आयरलैंड से लिया गया है। इसका चर्चा कहाँ से कहाँ तक है? आर्टिकल 36 से लेकर के इक्यावन तक चर्चा किया गया है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन विधि के शासन का प्रमुख लक्षण है? निम्न में से कौन विधि के शासन का प्रमुख लक्षण है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number E, option number E इसका राइट आंसर हो जाएगा। शक्तियों का परिसीमन, सीमित सरकार, सीमित सरकार, स्वतंत्रता और नागरिक अधिकार एवं विधि के समझ क्षमता विधि के शासन के प्रमुख लक्षण है। अर्थात सभी कथन क्या है? सही दिए गए हैं। नेक्स्ट है, भारत में मताधिकार और निर्वाचित होने का अधिकार है। भारत में मताधिकार और निर्वाचित होने का अधिकार है, यह है संवैधानिक अधिकार, संवैधानिक अधिकार है। इसकी चर्चा किसमें है? आर्टिकल 326 में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 69 नंबर, भारत के सर्वोच्च न्यायालय के अधिकार क्षेत्र का बढ़ाने का अधिकार किसे है? यह अधिकार है संसद को, संसद को है आर्टिकल 138 के तहत। नेक्स्ट देखते हैं, निम्न में से कौन सिविल सेवा बोर्ड के पदेन अध्यक्ष होते हैं? सिविल सेवा बोर्ड के पदेन अध्यक्ष होते हैं, यह होते हैं कैबिनेट सचिव, कैबिनेट सचिव। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन भारत के संविधान के तहत नागरिकों का मौलिक कर्तव्य है? देश की रक्षा करने के लिए और ऐसा करने पर राष्ट्रीय सेवा प्रदान करना जब ऐसा आह्वान किया जाए। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। वर्तमान में मौलिक कर्तव्य कितने हैं? तो ग्यारह थे। नेक्स्ट है, निषेध का रिट उच्चतम उच्च न्यायालय द्वारा जारी किया जाता है, ये कौन सा हो जाएगा? इसका राइट आंसर क्या होगा? निषेध का रिट उच्च या उच्चतम, उच्चतम या उच्च न्यायालय द्वारा जारी किया जाता है, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। एक अवर न्यायालय या अधिकरण को उसके अधिकार क्षेत्र से अधिक या प्राकृतिक न्याय के नियमों का विपरीत कार्य करने से रोकने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रतिषेध इसे ही कहा जाता है। आर्टिकल बत्तीस में, आर्टिकल बत्तीस में पांच प्रकार के रिट की चर्चा की गई है, जो कौन जारी करता है? Supreme court. Supreme court high court writ जारी करता है आर्टिकल 226 के तहत, आर्टिकल 226 के तहत। नेक्स्ट है, लोकसभा के अध्यक्ष को पद से हटाया जा सकता है। लोकसभा के अध्यक्ष को पद से हटाया जाता जा सकता है या हटाया जा सकता है लोकसभा के सभी सदस्यों के बहुमत से पारित प्रस्ताव द्वारा। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। लोकसभा को निम्न सदन कहते हैं, राज्यसभा को उच्च सदन कहा जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत का संविधान गणतंत्रात्मक है क्योंकि यह, इसका राइट आंसर क्या होगा? यह हो जाएगा कोई वंशानुगत तत्व नहीं है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत गणतंत्र कब हुआ था? तो 26 जनवरी 26 जनवरी 1950 को। इसी दिन हमारा संविधान पूर्णतः लागू हुआ था। अगर अंगीकृत पूछा जाए, अगर अंगीकृत पूछा जाए तो यह हो जाएगा 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास। छब्बीस नवंबर को क्या मनाया जाता है? संविधान दिवस मनाया जाता है, जिसे आंशिक रूप से संविधान को लागू किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सेवेंटी फाइव नंबर। विश्व व्यापार संगठन के शासन के तहत सबसे पसंदीदा राष्ट्रखंड निम्नलिखित के सिद्धांत पर आधारित है। या किस पे आधारित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा राष्ट्रों के बीच गैर भेदभाव से, राष्ट्रों के बीच गैर भेदभाव से। नेक्स्ट है, बिहार में किस वित्तीय वर्ष से परिणामी बजट प्रस्तुत करने की शुरुआत की गई? परिणामी बजट कब से शुरुआत की गई है बिहार में? दो हज़ार छः सात में। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। आईएमएफ का मुख्य कार्य है, आईएमएफ का मुख्य कार्य क्या है बताइए, इसका राइट आंसर क्या होगा? यह हो जाएगा सदस्य देशों के भुगतान समस्याओं के संतुलन को हल करने में मदद करना। नेक्स्ट है, हॉट मनी शब्द का उपयोग किस लिए किया जाता है? हॉट मनी शब्द का उपयोग किस लिए किया जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा विदेशी पोर्टफोलियो निवेश के लिए, विदेशी पोर्टफोलियो निवेश के लिए। विदेशी पोर्टफोलियो को क्या कहा जाता है? यह हॉट मनी माना जाता है। विदेशी पोर्टफोलियो निवेश को क्या माना जाता है? हॉट मनी माना जाता है। हॉट मनी वह निवेश है जो वित्तीय बाजारों के बीच जल्दी से स्थानांतरित हो सकता है। नेक्स्ट है, किसी देश के सुल्तान, किसी देश के भुगतान संतुलन का व्यावसायिक व्यवस्थित रिकॉर्ड है। किसी देश के भुगतान संतुलन का व्यवस्थित रिकॉर्ड क्या है? तो यह हो जाएगा समान रूप से एक वर्ष की अवधि के दौरान देश के सभी आयात और निर्यात लेन देन. ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा पूंजी खाता नहीं है? कौन सा पूंजी खाता नहीं है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, निजी प्रेषण, निजी प्रेषण। नेक्स्ट है, भारतीय रुपए की पूंजी खाता परिवर्तनीयता का अर्थ है। भारतीय रुपए की पूंजी खाता परिवर्तनीय का अर्थ क्या है? यह है वित्तीय परिसंपत्तियों में व्यापार के उद्देश्य से किसी विदेशी मुद्रा से भारतीय रुपए का आदान प्रदान किया जा सकता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है 82 नंबर, भारत में विदेशी मुद्रा भंडार का रख रखाव कौन करता है? यह रख रखाव कौन करता है? यह रख, रख रखाव करता है आरबीआई, भारतीय रिजर्व बैंक। आरबीआई की स्थापना कब होती है? एक अप्रैल, एक अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस को, एक अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस को। जबकि इसका राष्ट्रीयकरण कब किया जाता है? एक जनवरी, एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास को। इसका मुख्यालय कहाँ है? मुख्यालय है मुंबई में। अभी वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? आरबीआई के गवर्नर कौन थे? तभी है वर्तमान में शक्तिकांत दास, शक्तिकांत दास।
ये भी याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एड बेलोरम कर आधारित है। एड बेलोरम कर आधारित है, ये किससे आधारित है, किस पर आधारित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वस्तु का मौद्रिक मूल्य पर, वस्तु का मौद्रिक मूल्य पर। नेक्स्ट है, नाबार्ड के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। नाबार्ड के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा नाबार्ड की स्थापना ग्रामीण क्षेत्र के, ग्रामीण ऋण के क्षेत्र में लगे संगठनों के कर्तव्यों के समन्वय के उद्देश्य से की गई है, जो कि सही दिया गया है। नाबार्ड से पहले नाबार्ड का कार्य भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा किया जा, जाता था। ऑप्शन नंबर ई इसका राइट आंसर हो जाएगा। नाबार्ड की स्थापना कब की गई थी? नाबार्ड की स्थापना की गई थी बारह जुलाई, बारह जुलाई उन्नीस सौ बिरासी ईस्वी को। इसका मुख्यालय कहाँ है? इसका मुख्यालय भी मुंबई में है। नाबार्ड के मुख्यालय कहाँ है? तो यह है मुंबई में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत में कंपनियों के विलय और अधिग्रहण को विनियमित करता है। भारत में कंपनियों के विलय और अधिग्रहण कौन करता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा भारत का प्रतिस्पर्धा आयोग, भारत का प्रतिस्पर्धा आयोग, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट है, न्यूनतम समर्थन मूल्य के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, न्यूनतम समर्थन मूल्य आर्थिक मामलों को कैबिनेट समिति द्वारा प्रस्तावित किया जाता है। न्यूनतम समर्थन मूल्य को कृषि लागत और कीमतों के लिए आयोग द्वारा मंजूरी दी जाती है। एमएसपी के स्तर पर नीति आयोग अंतिम निर्णय लेती है। ये तीनों सही हो जाएगा। कौन पूछा जा रहा है कौन उपरोक्त में से कौन सही नहीं है? उपरोक्त में से कौन सा सही नहीं है? यह तीनों जो है सही नहीं है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 87 नंबर, हाल ही में किस शहर में सत्रहवां प्रवासी भारतीय दिवस आयोजित किया गया? यह आयोजित किया गया इंदौर में, इंदौर मध्य प्रदेश। अतिथि के रूप में कौन आए थे? तो आए थे गुयाना के राष्ट्रपति, गुयाना के राष्ट्रपति आए थे, जो कि कौन है? ये हैं मोहम्मद इरफान अली, मोहम्मद इरफान अली, मोहम्मद इरफान अली, जो कि अतिथि के रूप में आए थे। प्रवासी, प्रवासी भारतीय दिवस कहाँ मनाया गया था? इंदौर में। प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया जाता है? यह मनाया जाता है 9 जनवरी को। 9 जनवरी 1915 को ही महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत वापस आए थे। आगे देखते हैं, नवंबर 2022 में पीएम गति शक्ति मल्टी मॉडल जलमार्ग शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? यह कहाँ आयोजित किया गया? आयोजित किया गया वाराणसी में, वाराणसी में। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 89 नंबर, भारत 2023 में संगठन के अध्यक्ष के रूप में अगले एससीओ शिखर सम्मेलन की मेजबानी करेगा। इस आयोजन का विषय क्या है? इस आयोजन का थीम क्या है? इसका राइट आंसर होगा एक सुरक्षित एससीओ के लिए, एक सुरक्षित एससीओ के लिए। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, उन्नीसवां एपेक एशिया प्रशांत आर्थिक सहयोग सम्मेलन कहाँ संपन्न हुआ? उनतीसवां एशिया प्रशांत आर्थिक सहयोग सम्मेलन कहाँ संपन्न हुआ? तो यह संपन्न हुआ थाईलैंड में। नेक्स्ट है, कतर ने 27 साल के प्राकृतिक गैस आपूर्ति आपूर्ति सौदे के लिए निम्नलिखित में से किस देश के साथ साझेदारी की है? कतर ने 27 साल के प्राकृतिक गैस आपूर्ति सौदे के लिए निम्नलिखित में से किस देश के साथ साझेदारी की है? यह देश है चीन। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है नेक्स्ट है, किस टेनिस खिलाड़ी ने अस्ताना ओपन फाइनल खिताब जीता है? अस्ताना ओपन फाइनल खिताब किसने जीता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा नोवाक जोकोविच। नोवाक जोकोविच हो जाएगा। ऑस्ट्रेलिया ओपन किसने जीता है? तो राफेल नडाल ने। और अगर महिला में बात की जाए तो कौन है? एशले बार्टी, जो कि कहाँ के रहने वाली है? ऑस्ट्रेलिया की रहने वाली है। वो कुछ दिन पहले ही क्या ले ली? संन्यास ले ली है। यूएसए ओपन का खिताब किसने जीता है? तो यह जीता है कार्लोस अल्कराज ने। नेक्स्ट है, फाइनल में बहरीन के हबीब सबाह को हराकर भारत से कौन सा विश्व सिक्स रेड स्नूकर चैंपियन बना? या कौन बन गया है? S C Krishna, S C Krishna. Next देखते हैं, हाल ही में खबरों में रहा असोला भट्टी वन्यजीव अभ्यारण्य स्थित है। असोला भट्टी वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ अवस्थित है? तो अवस्थित है नई दिल्ली में। कहाँ अवस्थित है? नई दिल्ली में अवस्थित है। यहाँ आठ तेंदुओं को मौजूदगी की पुष्टि की गई है। यह कितने क्षेत्रफल में फैला हुआ है? तो यह है thirty two point seven one वर्ग किलोमीटर में विस्तारित है। नेक्स्ट है, किस संस्था द्वारा लिविंग प्लेनेट रिपोर्ट प्रकाशित की जाती है? किस संस्था द्वारा लिविंग प्लेनेट रिपोर्ट प्रकाशित की जाती है? यह संस्था है W W F, W W F. Next है, हाल ही में खबरों में रहा वायु अमृत क्या है? हाल ही में खबरों में रहा है वायु अमृत क्या है? तो यह है एक फसल अवशेष प्रबंधन पहल, एक फसल अवशेष प्रबंधन पहल। भारतीय उद्योग परिसंघ ने पंजाब के संगरूर में फसल अवशेष प्रबंधन पहल वायु अमृत शुरू करने के लिए इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के साथ भागीदारी की है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। 97 नंबर देखते हैं, प्रधानमंत्री आवास शहरी पुरस्कार दो हज़ार इक्कीस में किस राज्य को प्रथम स्थान मिला है? प्रधानमंत्री आवास शहरी पुरस्कार दो हज़ार इक्कीस में किस राज्य को प्रथम स्थान मिला है? यह राज्य कौन सा है? यह है Uttar Pradesh. Option number B इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार आयोग के विशेष दूत के रूप में नियुक्त होने वाली पहली भारतीय और एशियाई महिला कौन है? यह है डॉक्टर K P Ashwani, doctor K P Ashwani. Next है, देश का पहला वर्चुअल स्कूल कहाँ शुरू हुआ है? यह शुरू हुआ है नई दिल्ली में। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट है, किस संस्थान ने women in engineering science and technology पहल शुरू की है? किस संस्थान ने women and engineering science and technology को शुरू की है? यह पहल शुरू किया गया है प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार का कार्यालय के द्वारा। नेक्स्ट देखते हैं 101 नंबर, हाल ही में खबरों में रहा मोइफा क्या है? मोइफा क्या है? तो यह एक आंधी है। मोइफा क्या है? यह आंधी है। मोइफा आंधी तूफान यह मोइफा जो है ताइवान के पास इशिगाकी द्वीप से टकराया था। तूफान ने जापान के दक्षिणी द्वीपों और चीन को भी प्रभावित किया था। नेक्स्ट है, सितंबर 2022 में किस नौसेना जहाज को 32 साल की सेवा के बाद सेवामुक्त कर दिया गया है? 32 साल की सेवा के बाद किसे सेवामुक्त कर दिया गया है? यह है I N S I N S Ajay. Next question देखते हैं, 103 नंबर प्रश्न है, गति शक्ति विश्वविद्यालय बड़ौदा के पहले कुलाधिपति के रूप में किसे चुना गया है? या किसे चुना गया है? यह चुना गया है केंद्रीय रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव को, अश्विनी वैष्णव को। जबकि बड़ौदा का पहला कुल प्रयुक्त कुलपति किसे नियुक्त किया गया था? बड़ौदा के पहले कुलाधिपति नियुक्त किया गया है अश्विनी वैष्णव को। अगर कुलपति पूछा जाए, कुलपति कंफ्यूज नहीं होइएगा, अगर पहला कुलपति की बात की जाए तो पहला कुलपति किसे नियुक्त किया गया था? या नियुक्त किया गया था डॉक्टर मनोज चौधरी को, डॉक्टर मनोज चौधरी को। कुलाधिपति पहला किसे नियुक्त किया गया है? अश्विनी वैष्णव को। कुलपति किसे नियुक्त किया गया है? तो डॉक्टर मनोज चौधरी को। नेक्स्ट है, दुनिया का सबसे ऊंचा रेलवे पुल किस देश में स्थित है? किस देश में स्थित है? यह है भारत में। कहाँ स्थित है? भारत में स्थित है, जो कि कहाँ है? चिनाब नदी पर बनाया गया है, चिनाब नदी जम्मू कश्मीर में। नेक्स्ट है, हाल ही में किसे अमेरिका द्वारा presidential life time achievement award से सम्मानित किया गया है? यह सम्मान दिया गया है कृष्णा वविलाला को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 106 नंबर प्रश्न देखते हैं, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2022 किस खिलाड़ी को प्रदान किया गया है? किस खिलाड़ी को प्रदान किया गया है? यह दिया गया है अजय अंचत शरत कमल को, अंचत शरत कमल को। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, हाल ही में भारतीय रिजर्व बैंक ने किस देश के मौद्रिक प्राधिकरण के साथ मुद्रा अदला बदली के समझौते पर हस्ताक्षर किया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा मालदीव के साथ।
नेक्स्ट है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ग्यारहवीं शताब्दी के भक्ति संत रामानुजाचार्य की स्मृति में 216 फीट ऊंची स्टैचू ऑफ इक्वालिटी राष्ट्र को समर्पित किया है। यह कहाँ स्थित है? यह स्थित है हैदराबाद में। कहाँ स्थित है? हैदराबाद में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस देश में, किस देश ने रहने योग्य संभावित ग्रहों को पहचान करने के लिए एआई आधारित एल्गोरिदम तैयार किया है? यह कौन सा देश है? यह देश है अपना भारत। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बिहार में जातीय जनगणना अभी चालू की गई है, चल रही है। बिहार में जातीय जनगणना जो कितने चरण में करवाई जा रही है? या करवाई जा, जा रही है दो चरणों में, दो चरणों में करवाई जा रही है। ब्रिक्स देशों के न्यू डेवलपमेंट बैंक ने भारत में क्षेत्रीय कार्यालय खोलने की घोषणा की गई है। यह किस राज्य में खोला जाएगा? न्यू डेवलपमेंट बैंक ने भारत में क्षेत्रीय कार्यालय खोलने की घोषणा की है। यह किस राज्य में खोला जाएगा? यह राज्य है Gujarat. Option number D. Next देखते हैं, प्यार का पौधा अभियान, प्यार का पौधा अभियान किस भारतीय राज्य द्वारा शुरू किया गया है? यह शुरू किया गया है वैलेंटाइन डे के दिन बिहार में। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। जैव विविधता का विशिष्ट रजिस्टर तैयार करने वाला पहला मेट्रो शहर हाल ही में कौन बन गया है? यह शहर है कोलकाता, कोलकाता। नेक्स्ट है, बिहार के किस जिले में दूसरा टाइगर रिजर्व स्थापित किया जाएगा? बिहार के किस जिले में दूसरा टाइगर रिजर्व स्थापित किया जाएगा? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? यह हो जाएगा कैमूर में। कहाँ स्थापित किया जाएगा? टाइ-, दूसरा टाइगर रिजर्व कैमूर में, जबकि पहला टाइगर रिजर्व कहाँ था? यह है पश्चिम चंपारण में। वाल्मीकि, वाल्मीकि राष्ट्रीय चंपारण, वाल्मीकि जो राष्ट्रीय उद्यान है यह कहाँ है? पश्चिमी चंपारण में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 115 नंबर क्वेश्चन है, फिलीपींस में आयोजित एशियाई बैडमिंटन चैंपियनशिप 2022 में पीवी सिंधु ने कौन सा पदक जीता है? कौन सा पदक जीता है? तो यह जीते है कांस्य पदक। नेक्स्ट है, बिहार के वर्तमान महाधिवक्ता कौन है? बिहार के वर्तमान महाधिवक्ता कौन है? तो यह है पीके शाही, पीके शाही। नेक्स्ट है, बिहार में चौथा कृषि रोड मैप कब से लागू होगा? बिहार में चौथा कृषि रोड मैप कब से लागू होगा? यह शुरू किया जाएगा 1 अप्रैल 2023 से, 1 अप्रैल 2023 से होगा। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसका समय काल अप्रैल 2023 से लेकर के मार्च 2027 तक रहने वाला है। कब तक रहने वाला है? मार्च 2027 तक, यह भी ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है, गुजरात में आयोजित 36वें राष्ट्रीय खेलों 2022 में बिहार ने कितने पदक जीते हैं? कितने पदक जीते हैं? तो यह पदक जीते हैं दो। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, बिहार में ग्रामीण सड़कों की कुल लंबाई कितनी है? बिहार में ग्रामीण सड़कों की कुल लंबाई है एक लाख दो हजार तीन सौ छः किलोमीटर। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बिहार आर्थिक सर्वेक्षण दो हज़ार इक्कीस बाईस के अनुसार प्याज के उत्पादन में राज्य में वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस में कौन सा जिला शीर्ष पर रहा है? प्याज के उत्पादन में कौन सा जिला शीर्ष स्थान पर रहा है? इसका राइट आंसर क्या होगा? यह हो जाएगा नालंदा। नालंदा जो कि नालंदा विश्वविद्यालय के लिए प्रसिद्ध है, कुमारगुप्त के द्वारा बनवाया गया था, बख्तियार खिलजी के द्वारा इसे ध्वस्त करवाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एक सौ इक्कीस नंबर, एक सौ इक्कीस नंबर प्रश्न है, बिहार आर्थिक सर्वेक्षण दो हज़ार इक्कीस बाईस के अनुसार आलू के उत्पादन में राज्य में वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस में प्रथम प्रमुख तीन जिले कौन से हैं? आलू के उत्पादन में प्रमुख तीन जिले कौन से हैं? आलू के उत्पादन में पूछा जा रहा है तो पहला स्थान पर पटना, नालंदा, समस्तीपुर। पटना, नालंदा और समस्तीपुर। नेक्स्ट है, बिहार आर्थिक सर्वेक्षण दो हज़ार इक्कीस बाईस के अनुसार आम के उत्पादन में राज्य में वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस में कौन सा जिला शीर्ष पर है? आम के उत्पादन में कौन सा जिला शीर्ष पर है? तो यह जिला है दरभंगा। यह जिला है दरभंगा। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राष्ट्रीय पूंजीगत वस्तु नीति दो हज़ार सोलह का उद्देश्य किस वर्ष तक पूंजीगत वस्तुओं के उत्पादन को दोगुना करना है? इसका राइट आंसर हो जाएगा 2025 तक, 2025 तक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 124 नंबर प्रश्न है, अग्रिम अनुमानों के अनुसार दो हज़ार इक्कीस बाईस में भारत की जीडीपी की वृद्धि दर है, तो कितना वृद्धि दर है? यह है ninety two, ninety two percent, ninety two percent. Option number C. F D I equity अंतर्वाह के मामले में भारत में शीर्ष निवेश करने वाला देश कौन सा है? तो यह है सिंगापुर। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है एक सौ छब्बीस नंबर प्रश्न, भारत वन स्थिति रिपोर्ट के अनुसार बिहार में वनावरण क्षेत्र कितना है? बिहार में वनावरण का क्षेत्र कितना है? इसका राइट आंसर हो जाएगा तिहत्तर सौ अस्सी पॉइंट सेवन नाइन वर्ग किलोमीटर, तिहत्तर सौ अस्सी पॉइंट सेवन नाइन वर्ग किलोमीटर। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, आवृत्ति को मापा जाता है, आवृत्ति को मापा जाता है, इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, उपयुक्त में से कोई नहीं। आवृत्ति को मापा जाता है हर्ट्ज में, आवृत्ति को किसमें मापा जाता है? हर्ट्ज में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सही कथन को चुनिए। इसमें सही कथन क्या दिया गया है? लाल प्रकाश का तरंग दैर्ध्य बैगनी प्रकाश से ज्यादा होता है। लाल प्रकाश का तरंग दैर्ध्य बैगनी से क्या होता है? ज्यादा होता है। अगर प्रकीर्णन पूछा जाए तो प्रकीर्णन सबसे ज्यादा किसका होता है? प्रकीर्णन सर्वाधिक किसका होता है? यह होता है बैगनी का। और तरंग दैर्ध्य किसका सर्वाधिक होता है? यह होता है लाल रंग का। और सबसे कम प्रकीर्णन होता है लाल का और सबसे कम तरंग दैर्ध्य होता है बैगनी का। कंफ्यूज नहीं होइएगा, तरंग दैर्ध्य सर्वाधिक होता है लाल में और प्रकीर्णन सर्वाधिक होता है बैगनी में। बाकी दोनों का अपोजिट कर लीजिएगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number, option number B हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, विद्युत शक्ति की इकाई क्या है? विद्युत शक्ति की इकाई क्या है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वॉट. वॉट होता है विद्युत शक्ति की इकाई।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विद्युत मोटर में बताइए विद्युत मोटर में क्या होता है? यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदला जाता है, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदला जाता है डायनेमो के द्वारा, डायनेमो के द्वारा बदला जाता है, इसे ध्यान रखेंगे। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? विद्युत, विद्युत मोटर में विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदला जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। डायनेमो से यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदला जाता है। विद्युत सेल से रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदला जाता है। ध्यान रखिएगा, विद्युत सेल से रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदला जाता है। माइक्रोफोन से ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदला जाता है। लाउड स्पीकर से विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदला जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 131 नंबर, विद्युत धारा निम्न में से किस उपकरण से नापी जाती है? विद्युत धारा निम्न में से किस उपकरण से नापी जाती है? यह नापी जाती है एम एमीटर से। जबकि विद्युत धारा का मात्रक क्या होता है? तो मात्रक होता है एम्पियर, एम्पियर। नेक्स्ट है, ग्रीन हाउस गैसों में मुख्य घटक होता है। ग्रीन हाउस गैसों में मुख्य घटक क्या होता है? मुख्य घटक पूछा जा रहा है तो यह हो जाएगा carbon dioxide, carbon dioxide. Ozone के लिए हानिकारक गैस है सी एफ सी। बायोगैस में क्या पाया जाता है? मीथेन पाया जाता है, मीथेन पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 133 नंबर प्रश्न को देखते हैं। आइंस्टीन को नोबेल प्राइज किस कार्य पर मिला था? आइंस्टीन को नोबेल प्राइज किस कार्य पर मिला था? यह दिया गया था प्रकाश विद्युत प्रभाव के लिए, प्रकाश विद्युत प्रभाव के लिए कब दिया गया था इन्हें? यह दिया गया था 1921 में, 1921 में। सीवी रमन को नोबेल पुरस्कार कब दिया गया था? सीवी रमन को नोबेल पुरस्कार कब दिया गया था? यह दिया गया था 1930 ईस्वी में। किसके लिए दिया गया था? प्रकाश के किरणन के लिए दिया गया था, रमन प्रभाव की खोज हेतु दिया गया था। नेक्स्ट है, निम्न में से किसका पीएच मान सात होता है? पीएच स्केल की खोज किसने की थी? तो सोरेनसन ने की थी। पीएच मान पूछा जा रहा है सात, सात जो होता है उदासीन विलयन का होता है, उदासीन विलयन का होता है। शुद्ध पानी का भी होता है, शुद्ध पानी का भी होता है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा। जितना सात से कम जाएंगे हम अम्लीयता बढ़ेगा, सात से ज़्यादा हम जाएंगे तो क्षारीयता बढ़ेगा, यह भी ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है, निम्न तत्वों में से किसमें न्यूट्रॉन नहीं होता है? निम्न तत्वों में से किसमें न्यूट्रॉन नहीं होता है? हाइड्रोजन में न्यूट्रॉन नहीं होता है, हाइड्रोजन में न्यूट्रॉन नहीं होता है। हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक होते हैं, ये भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है, डीएनए की खोज किसने की है? डीएनए की खोज किसने की है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number E, option number E हो जाएगा। डीएनए की खोज की है फ्रेडरिक मिश्रे ने, फ्रेडरिक मिशर ने।
डबल हेलिक्स मॉडल किसने दिया था? दिया दिया था जेम्स वॉटसन एवं क्रिक ने। जेम्स वॉटसन एवं क्रिक ने। ग्रेगर मेंडल को आनुवंशिकता का जनक कहा जाता है। आनुवंशिकता का जनक किसे कहा जाता है? तो ग्रेगर मेंडल को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ट्राइग्लिसराइड क्या है? ट्राइग्लिसराइड क्या है? तो यह क्या है? वसा है। क्या है? वसा है। इलेक्ट्रोएन्सेफेलोग्राम ईईजी निम्न से किसकी निगरानी के लिए उपयोग होता है? यह प्रयोग होता है मस्तिष्क के लिए, जबकि हृदय के लिए ईसीजी, ईसीजी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, शरीर का तापक्रम नियंत्रित करता है। शरीर का तापक्रम कौन नियंत्रित करता है? यह नियंत्रित करता है hypothalamus, hypothalamus. Option number B इसका राइट आंसर हो जाएगा। मानव शरीर में होता है, मानव शरीर में क्या होता है? कितना परसेंट पानी पूछा जा रहा है? तो लगभग सत्तर परसेंट पानी होता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। चलिए अब यहाँ से मैथ का प्रश्न दिया गया है, इसे आप सॉल्व करेंगे। मैं इसका आंसर बता दे रही हूँ, वीडियो को पॉज करके आप इसे सॉल्व करने की कोशिश करेंगे और इसे आंसर मिलाएंगे। चलिए वन फोर्टी वन का आंसर क्या हो जाएगा? वन फोर्टी वन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। वन फोर्टी टू का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी एक सौ अस्सी। वन फोर्टी थ्री का आंसर क्या हो जाएगा? देख लीजिए प्रश्न को देखिए, वन फोर्टी थ्री का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। वन फोर्टी फोर का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए एक सौ बीस। वन फोर्टी फाइव का आंसर क्या होगा? इसे अगर आप सॉल्व करिएगा तो इसका राइट आंसर आ जाएगा पच्चीस वर्ष। वन फोर्टी सिक्स का आंसर क्या आएगा? वन फोर्टी सिक्स का आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी। वन फोर्टी सेवन का आंसर क्या आएगा? वन फोर्टी सेवन का आंसर आएगा ऑप्शन नंबर बी दस अनुपात इक्कीस। फोर्टी एट का आंसर आएगा, फोर्टी एट का आंसर आएगा छः सौ साठ सी। वन फोर्टी नाइन को अगर सोल्व करेंगे तो इसका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी। वन फिफ्टी का आंसर क्या आएगा? साठ परसेंट ऑप्शन नंबर सी। चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर यह वीडियो पसंद है तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करके जरूर बताएं यह वीडियो आप लोग को, यह वीडियो आप लोग को कैसा लगा। चलिए तब तक के लिए धन्यवाद, मिलते हैं कोई और वीडियो के साथ। चलिए थैंक यू।